Hey everyone, welcome to my channel Deepak Diya Khanna vlogs. कैसे हैं आप सब लोग? होप आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। तो मम्मी के घर पर आई हूँ, जैसा कि आप सब लोगों को पता है, तो मैंने सोचा कि क्यों ना कुछ नया ट्राई किया जाए। आलू बॉयल रखे हुए थे तो उनको अच्छे से मैश कर लिया, उसमें नमक, लाल मिर्च, धनिया पाउडर, हल्का सा गरम मसाला, हल्का सा अमचूर पाउडर डालकर अच्छे से इसको मिक्स कर लिया। इस तरीके से आलू का मसाला तैयार कर लिया मैंने। अब मैं एक रोटी बेलूँगी, उसके लिए मैंने नॉर्मल आटे की लोई ले ली है, थोड़ा सा सूखा आटा बुरक लिया शेल्फ पे। शेल्फ पे बना रही हूँ क्योंकि चकले से थोड़ी सी बड़ी बनानी है, तो चकले पे तो बनेगी नहीं, तो शेल्फ पे बना रही हूँ मैं। इस तरीके से मैंने बेल ली है बड़ी सी, रोटी से थोड़ी सी मोटी है, पराठे से थोड़ी सी पतली है। और जो आटा आटा कह रही आलू का मसाला तैयार किया था वो इस तरीके से फैला फैला के लगा लिया है। होप आप लोगों को अच्छे से दिख रहा होगा। तो इस तरीके से मैंने लगा लिया है। और सोना मैडम बीच बीच में कमेंट्री कर रही है, जो कि मैंने वॉइस ओवर कर दी है क्योंकि बहुत सारा और भी नॉइज़ होता है। और यहाँ पर मैं ये इस तरीके से फोल्ड कर लूँगी, स्प्रिंग रोल के जैसे ही इसको फोल्ड कर लिया है मैंने और दोनों तरफ से अच्छे से दबा दूँगी। और नीचे थोड़ा सा आटा और बुरक दिया है क्योंकि बेलने के बाद भी ये चिपक सकता है, तो बुरक दिया है मैंने। इसको अच्छे से रोल कर लूँगी हाथों की सहायता से। और अब इसको इस तरीके से काटने वाली हूँ। दो मैंने इसको आपको ऐसे काट के दिखाया, अब मैं आपकी तरफ से आपकी तरफ करके काट के दिखा रही हूँ। इस तरीके से हम पूरा काट लेंगे। ये मैं फ़र्स्ट टाइम ट्राई कर रही हूँ, मेरा भी ट्राई है, आप लोगों का भी शायद फ़र्स्ट टाइम देख रहे होंगे आप। तो इस तरीके से जो मैंने काटा है ना, उसको इस तरीके से हथेली पे लेकर ये देखो इस तरीके से और ऐसे दबा देंगे। इनको पिनव्हील कहते हैं। और गेहूं के आटे से एक नाश्ता जो तैयार होता है ना सिंपल सा, वो मैं आपके संग आज शेयर कर रही हूँ। नॉन स्टिक कढ़ाई ले ली मैंने, आपके पास जो है आप वो ले सकते हो। उसमें हल्का सा ऑयल डालेंगे और जो भी हमने पिनव्हील तैयार की है, एक ही मैंने बनाई है, एक ही रोल बनाया था, उससे जितनी भी है ये सारी उसी से बनी हुई हैं। तो इनको मैंने कढ़ाई में डाल दिया है। आप चाहो तो इसको डीप फ्राई भी कर सकते हो, बट जब कम तेल में इतना बढ़िया नाश्ता तैयार हो रहा है तो डीप फ्राई करने की ज़रूरत क्या है। कम ऑयल इस्तेमाल करोगे तो सेहत भी थोड़ी अच्छी रहेगी। तो यहाँ पर बस मैंने एक तरफ से सिकने के बाद इसको पलटना शुरू कर दिया है। और पलटने के बाद मैं हल्का सा ढक्कन लगा के थोड़ा थोड़ी देर लगाऊंगी ढक्कन, ज़्यादा देर नहीं, हल्का सा ढक्कन लगा के इसको मुश्किल से मुश्किल दो मिनट भाप में पका लूँगी। और then इसके बाद दूसरी तरफ से भी ये सिकने शुरू हो गई है और अब ये तैयार है, इसको मैं निकाल लेती हूँ।
तो ये नाश्ता कैसा लगा आप लोगों को? मेरी बहन इसको मिनी पराठा बोल रही थी आलू का, और इसको पिनविल कहते हैं वैसे। खाना पीना करने के बाद अचानक से क्या हुआ, घर में हल्का फुल्का सा भूकंप आ गया। भूकंप यानी कि एक चूहा आ गया और चूहा बिल्कुल बर्दाश्त नहीं है घर में। सब लोग बहुत डरते हैं चूहे से। तो बस उसको पकड़ने के चक्कर में मेरे भाई ने दीवान खिसकाया, सोफ़े खिसकाए, टेबल खिसकाई, फिर वो चूहा जो है दूसरे कमरे में घुस गया तो वहाँ पे बक्सा खिसकाया, बेंच खिसकाई और पता नहीं क्या क्या सामान खिसकाया। तो अब जो है वो पूरा सामान अरेंज हो रहा है अच्छे से। और जब दीवान वगैरह मेरी बहन ने सेट किया तो बेडशीट भी चेंज कर दी है। और मैं वीडियो बना रही हूँ आराम से, मैं करूँगी स्टोर की मम्मी के साथ सफाई और मम्मी है साथ में। सोफ़ा इधर उधर सब कुछ खिसकाना पड़ा, बट चूहा जो है ना इतना चालाक है, एक कमरे से दूसरे कमरे, दूसरे से तीसरे, बस यही लगा रखी थी। मम्मी और मैं जो है बिस्तर रख रहे हैं, गरम बिस्तर इस वाले बक्से में। आप सोचेंगे गरम बिस्तर अभी तक नहीं रखा था, तो रख दिया था। कुछ बाहर वाले बक्से में था, कुछ अंदर वाले में था और कुछ गद्दे इसमें थे, कुछ बाहर वाले बक्से में गद्दे थे। तो गद्दे जो है एक ही उसमें कर दिए बक्से में, क्योंकि कोई मेहमान आता है तो गद्दे नीचे बिछाने के लिए तो चाहिए होते हैं। तो गद्दे जो है बाहर वाले बक्से में कर दिए, क्योंकि उस पर कोई सामान नहीं रखते हैं हम लोग, वो ईज़िली खुल जाता है। और रजाई वगैरह और कंबल वगैरह इसमें कर दिए हैं। अब जो ये बक्सा है ये सर्दियों में ही खुलेगा, क्योंकि अब गर्मी में रजाई और कंबल की ज़रूरत ही नहीं है, लेकिन गद्दों की पड़ती रहती है। तो एक जगह सब चीज़ें कर दी है, अब ये नहीं खुलेगा सर्दियों तक। तो इसको अच्छे से ढाक देते हैं। पहले एक दरी बिछाते हैं, क्योंकि दरी बिछाने से क्या होता है ना, चद्दर कोई भी बिछाओ वो फिसलती नहीं है। तो बिछा दी है चद्दर इसके ऊपर। जैसे कि सब लोगों को पता है आज ईद है, ईद वाले दिन मैं अपने मायके आई हूँ, तो मैंने कहा चलो अपने प्यारे प्यारे सब्सक्राइबर के लिए कुछ स्पेशल बनाते हैं और वो स्पेशल हम ही बना के खा लेते हैं। तो यहाँ पर एक कढ़ाई में देसी घी डाल दिया है और अब इसके अंदर जो है फेनी डालेंगे और फेनी को रोस्ट कर लेंगे। कलर हल्का सा चेंज हो जाए इसका, देन उसके बाद आगे का हम प्रोसीजर शुरू करेंगे। ये करना बहुत ज़रूरी होता है। बाज़ार में वैसे आपको अवेलेबल मिल जाएगी रोस्टेड वाली भी सेवैयाँ, बट ये जो थी नॉर्मल थी, क्योंकि लॉकडाउन चल रहा है, जो मिल जाए वो ले लो। तो हल्का सा इसका देखो कलर चेंज हो गया है। तो अब इसमें जो हमने काजू और बादाम और किशमिश, वैसे तो बहुत सारी चीज़ें इसमें डलती हैं, पिस्ता भी डलता है, चिरौंजी भी डलती है, खजूर भी डलता है, बट हमारे पास जो अवेलेबल था वो हमने डाल दिया है। मखाने भी डलते हैं और काजू बादाम इसलिए डाल दिए कि थोड़े से रोस्ट हो जाएंगे। देन उसके बाद ये दूध डाल दिया इसमें और हल्का फुल्का सा इसको पकाएंगे शुरू में, देन उसके बाद चीनी डाल देंगे। तो ये एक उबाल इसमें आ चुका था, आप देख सकते हो। और चीनी डाल दी है इसमें, चीनी ज़्यादा नहीं यूज़ करते हम लोग, हल्की फुल्की चीनी डलेगी। और उसके बाद थोड़ा सा पकाएंगे। अब अब पकेगा अच्छे से, ये गाढ़ी गाढ़ी अच्छी लगती है, हल्की फुल्की गाढ़ी, तो पका लेंगे इसको अच्छे से।
तो ये देखो, इस टाइम पे इसमें काफ़ी सारे उबाल आ चुके हैं और ये ऑलमोस्ट रेडी है हमारी सेवैयाँ। अभी जब ये थोड़ी सी ठंडी हो जाएगी तो इसको अच्छे से गार्निश करेंगे, ऊपर से और काजू बादाम डालेंगे, फिर उसके बाद खाएँगे। और ये बहुत टेस्टी लगती है, बच्चों को भी पसंद आती है, बड़ों को भी पसंद आती है। तो आप लोग भी खा लीजिए ईद स्पेशल। साढ़े पाँच बजे का टाइम हो रहा है, धूप अभी भी बहुत तेज़ है, बहुत ही ज़्यादा तेज़ है, गर्मी बहुत ज़्यादा है। पापा के कमरे का कूलर जो है ना वो बहुत कम स्पीड में चल रहा था, तो कूलर वाले को बुलाया है, वो ठीक कर रहा है, तो हम लोग थोड़ा सा बाहर आ गए हैं। और आप लोगों को पता ही है थोड़ी सी सफाइयाँ चल रही है, सामान इधर उधर खिसका तो सफाइयाँ भी चल रही है, तो हम बाहर घूमने लग गए हैं। और बच्चों को तो बस बाहर खेलने कूदने का बहाना ही चाहिए, तो साथ में मैं भी आ गई उनके। ये देखो प्यारी प्यारी तितलियाँ उड़ती फिर रही है। सो यहाँ पर बच्चे खेल रहे हैं और मैं उनको शूट कर रही हूँ। कभी कभी बहुत अच्छा लगता है देखकर कि जहाँ हम खेल के बड़े हुए वहाँ पे हमारे बच्चे खेल कूद के बड़े हो रहे हैं। बचपन यहीं पे बीत गया, हम ऐसे ही खेलते कूदते रहते थे और अब बच्चे खेलते हैं हमारे। लकी हैं, बहुत सारे लोग कहते हैं कि आप लकी हो कि आपको इतना अच्छा स्पेस मिला हुआ है खेलने कूदने के लिए। रात को हम वॉक भी बहुत अच्छी कर लेते हैं यहाँ पर, और सड़क पे बच्चे खेलते हैं तो डर रहता है, लेकिन यहाँ पे हमें कोई डर नहीं रहता। मैं आपको चलो थोड़ा सा दिखाती हूँ। बाहर मेरा भाई फ़ोन पे खड़ा होकर बातें कर रहा है और आप एरिया देख सकते हो कितना क्लीन है हमारा। सड़क भी आपको इतनी गंदी नहीं लग रही होगी और ग्रीनरी है। मैं आपको अपना घर दिखा देती हूँ अच्छे से। तो ये है हमारा घर, सेम टू सेम जो है हमारे जो नेबर्स हैं उनका भी है, बस हम दो जने रहते हैं यहाँ पे, दो ही जने रहते हैं। और ये हमारा पूरा घर है, ओवरऑल लुक, और काफ़ी बड़ा घर है, काफ़ी बड़ा, और स्पेस भी काफ़ी। और ये हमारी जो जगह है खेलने कूदने की, वहाँ पे फाउंटेन भी लग रहा है, हर चीज़ है यहाँ पे, काफ़ी बढ़िया लगता है, बहुत बढ़िया लगता है। अगेन किचन में यही लगा रहता है आजकल बच्चों को कुछ ना कुछ खाने को चाहिए। दिन बहुत लंबे हो गए हैं, तो दिया को वही एज़ यूजुअल आलू की पकौड़ी बहुत पसंद है। उसने अजीब ही फरमाइश करी, मम्मी ब्रेड बना दो और आलू की पकौड़ी बना दो। अपनी मौसी से बोल रही थी कि एप्पल काट दो, तो बस उन बच्चों की फरमाइशों में लगे हुए हैं। मैं बना रही हूँ आलू की पकौड़ी। तीन आलू मैंने काटे हैं नॉर्मल से, दोनों खा लेंगी। अगर साथ में नानू खाना चाहेंगे उसके नानू भी खा लेंगे। तो ये देखो एप्पल लेकर आ गई हूँ, उसने आधे मतलब जो है छील के काट दिए हैं, बट उसको वो वाले नहीं खाने, जो नहीं कटाना वो वाले खाने हैं। तो मैं उसको यही कहती हूँ जो कट चुके हैं वो तो खा लो, और एक तरह, एक बार की पकौड़ी मेरी हो चुकी है, अब दूसरे बार की मैं डाल रही हूँ। बस काम ख़त्म, अपने लिए नहीं बना रहे हैं हम लोग, बस बच्चों के लिए बना रहे हैं। गर्मी हो रही है, कौन खाएगा पकौड़ियाँ? बच्चों को ये है कि जो मांगे वो दे दो, क्योंकि बच्चे खाना नहीं खाते और जब वो कुछ मांगते हैं ना, उन्हें तुरंत दे दो, क्योंकि बच्चों का पेट भरना बहुत ज़रूरी होता है आजकल के। और आ गई है मेरी सिस्टर भी, वो एप्पल जो है अपना कंप्लीट काटने में लगी हुई है। और मैं ना साथ के साथ पूछ देती हूँ अगर गैस पे कुछ गिरता है तो। बस यही लगे हुए हैं, गर्मी बहुत हो रखी है, एसी भी काम नहीं कर रहा है और एसी ना आज चलाया भी नहीं क्योंकि पापा थे कमरे में और पापा को इतना ज़्यादा मतलब ठंडे में नहीं रखना होता है, तो एसी नहीं, नॉर्मल कूलर ही चल रहा था। और एप्पल पे मैंने डाल दिया है काला नमक और पकौड़ी भी हमारी एक बार की बन के तैयार है, आप लोग भी खा लीजिए।
सो, अभी जो है टाइम हो रहा है पौने नौ बज रहे हैं रात के। ये आपने देखी फ़ोटो? आपने अंदाज़ा लगा लिया होगा कि अपने घर पर वापस आ चुकी हूँ। यस, घर आ चुकी हूँ। मेरी इतनी अच्छी किस्मत नहीं है कि मैं घर पर रुकूँ अपने मम्मी के घर पर। आ, कभी मजबूरी होती है तो रहना भी पड़ता है, लेकिन उसमें भी बहुत सारे तिकड़म भिड़ाने पड़ते हैं। अब जैसे पापा की तबीयत ख़राब थी तब तो ये है कि राखी की मम्मी वगैरह सब लोग सो जाते हैं घर पे मेरे, जब मतलब कोई प्रॉब्लम होती है। अब ये नहीं कि मुझको वहाँ पे रुकना है बेफालतू में और इंजॉय करना है या कुछ करना है, तो मैं फिर किसी और को तकलीफ़ नहीं देती कि मेरे चक्कर में वो अपना घर छोड़ें और मेरे घर की देखभाल करें। तो बस घर अकेला नहीं छोड़ना, इस वजह से आ गई मैं शाम के टाइम। वैसे ये भी होता है कि कई बार बहुत लेट नाइट भी आ जाती हूँ मैं, नौ बजे, दस बजे, ग्यारह बजे। कार से छोड़ देता है भाई। कार से इसलिए क्योंकि हमारे इधर डॉगीज़ बहुत है और साइकिल या फिर स्कूटी बाइक पे फिर वो टांगे पकड़ने का डर रहता है, पीछे तो भागते हैं ना तो वो डर लगता है। तो मेरा भाई जब भी इस तरफ आता है रात के टाइम तो कार वार लेकर आता है, बहुत पास में घर है, कार की ज़रूरत नहीं पड़ती, लेकिन आना पड़ता है यार, डर लगता है। तो मैं अपने घर आ चुकी हूँ। दिया बाहर वाले कमरे में है राखी के साथ और सब कुछ सेट बंद हो चुका है और खाना वाना खा लिया है और बस सोना मेरे साथ आई थी, सोना के साथ बहुत मस्ती करी और वो कल बोल के गई है कि मैं आऊँगी, मैं रुकूँगी, यहीं पर रहूँगी पूरा दिन। तो सोना आएगी कल, देखते हैं उसके संग कैसे टाइम स्पेंड होता है। अच्छा लगता है, एक बच्चा भी आ जाता है ना घर में तो माहौल चेंज हो जाता है। तो शाम को थोड़ी देर के लिए आई थी, बड़ा मज़ा आया, बहुत मज़े किए, मेरे साथ ही आ गई थी और फिर खाना वाना खा के गई थी और बहुत मज़ा आया था। ऐसा लग रहा था कोई मेहमान ही आ गया हो घर में, बड़ा मज़ा आता है।
और मैं इनको छोड़ती नहीं हूँ पूरी, कभी भी ना मजबूरी होती है, जैसे पापा बीमार थे तब तो मजबूरी थी, रुकना पड़ गया था, लेकिन वहाँ पे भी हैं ये, इनकी वहाँ पे भी फ़ोटो लग रही है, मम्मी ने लगा रखी है। और हाँ, मेरी ना एक सब्सक्राइबर हैं संदीप सैगल, उनके ना बेटे का बर्थडे है, बेटे का नाम है युवराज। तो युवराज बेटा, आपको बहुत सारी शुभकामनाएं आपके जन्मदिन की। आप बहुत तरक्की करो अपने जीवन में, बहुत सारी खुशियाँ मिले आपको, भगवान आपकी लंबी उम्र करे। और बस लॉकडाउन में बर्थडे जितना हो सके उतना स्पेशल बना दें आपकी मम्मी पापा भाई बहन, घर में जितने भी फैमिली मेम्बर्स हैं। और ट्वेंटी नाइन को कुछ स्पेशल होता है मेरी लाइफ में, और स्पेशल होता है, स्पेशल होता था ये कह लीजिए। तो ट्वेंटी नाइन का वेट है मेरे को भी, और कुछ अलग करने की सोच रही हूँ। क्या करूँ बताना ज़रूर, लेकिन मैं करूँगी कुछ, इस बार मैं कुछ करना चाहती हूँ। शेड पड़ रही है लाइट की, अंधेर रात को यही होता है। ये देखो फ़ोन मेरे मेरे ऊपर शेड पड़ रही है, पसीने पसीने हो गई हूँ। पंखा बंद करो, कूलर बंद करो, तब वीडियो शूट करो, ऐसा होता है गर्मियों में, क्योंकि पंखे की बड़ी ही सॉलिड आवाज़ आती है, और कूलर की तो फिर समझ लो बिल्कुल भी आवाज़ नहीं आने वाली आप लोगों को मेरी। तो चलिए वीडियो को एंड करते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना, शेयर कर देना, कमेंट करके बताना कैसी लगी मेरे मायके का ब्लॉग आप लोगों को, मेरे मायके का घर कैसा लगा आप लोगों को। टूर मैंने दे रखा मायके का, अगर जिसने नहीं देखा तो चेक कर लेना मेरे मायके का टूर। मैं वादा नहीं करती कि मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, बट चेक कर लेना आप लोग वीडियोस को। तो बाय बाय, टेक केयर, अपना ध्यान रखना, फैमिली का ध्यान रखना, बच्चों का खास तौर पे ध्यान रखना। और आप जो है कोरोना के साथ साथ गर्मी से भी बचाना बच्चों को, लू चल रही है और बहुत सारी जगह, बहुत सारी जगह आपदा आई पड़ी है कोरोना के साथ साथ बाढ़, साइक्लोन और ये अब ये टिड्डे वाली जो टिड्डे जो आ गए हैं ना बहुत बुरे तरीके से, कीट पतंगे, इतना मैंने देखा खेत बर्बाद कर रहे हैं और जगह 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 जगह। तो ये सब भगवान जल्दी से सब कुछ ठीक कर दे। एक मुसीबत क्या कम है, घर के अंदर रहने को मजबूर हो गए, अब जो है ये मुसीबत और आ गई है। तो सब कुछ ठीक कर दो भगवान जी, आप ही लोग, आपके ही भरोसे हैं हम सब लोग, आप ही ऐसा करोगे तो कैसा होगा, कैसा होगा, है ना। और बातें बहुत सारी करनी है लेकिन टाइम कम होता है। वीडियो मैंने बना ली, कल या परसों मैं करूँगी आप लोगों से बहुत अच्छे से बात, बहुत अच्छे से करने वाली हूँ। मेरा बहुत मन है क्योंकि वाईटी पे I don't know कि इतना मतलब सिर्फ़ मैं ही मैं हूँ और कोई हो, कोई है ही नहीं। यही सभी यूट्यूबर्स का हाल है कि मैं हूँ, बाकी कोई कुछ नहीं है। यही हाल हो रखा वाईटी पर। देखती हूँ, थोड़ा सा बात करूँगी, अपना पक्ष रखूँगी, किसी पे ब्लेम नहीं करूँगी, अपना पक्ष रखना चाहती हूँ। और बस बाय बाय, टेक केयर, अपना ध्यान रखना।